हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आज इस वीडियो में Oppo A3 Pro 5G का top 20 plus amazing camera features के बारे में बताऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद बहुत आसानी से आपके कैमरा एप्लीकेशन को यूज कर पाओगे। जब आप लोग कैमरा एप्लीकेशन को ओपन करोगे ऐसा इंटरफेस दिखाई देता है। सबसे पहले दोस्तों फोटो का ऑप्शन है, यहाँ से फ्लैश लाइट को ऑन ऑफ कर पाओगे। गूगल लेंस का एक ऑप्शन दिया है, बेसिकली यहाँ पे अलाउ वगैरह कर लेना। सबसे पहले सर्च का ऑप्शन है, अगर आपको किसी भी प्रोडक्ट के बारे में जानना है तो प्रोडक्ट का एक पिक्चर क्लिक कर लीजिए और सर्च के ऊपर टैप कर दीजिए। ये फोन आपको बता देगा प्रोडक्ट का नाम क्या है, कहां पे मिलता है, कितना प्राइस है, एक्चुअल सब कुछ डिटेल्स बता देगा। ट्रांसलेट के अंदर आओगे, बेसिकली कुछ भी लिखा हुआ है और आपको समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आके जो लैंग्वेज में लिखा है उसको सिलेक्ट कीजिए, अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कीजिए और उसका एक पिक्चर क्लिक कीजिए। फोन अपने आप में ही दोस्तों ट्रांसलेट करके बता देगा क्या क्या लिखा गया है। यहाँ से फिल्टर को ऑन ऑफ कर पाओगे, बहुत सारे फिल्टर है, इवन ब्यूटी मोड का ऑप्शन भी दिया है। थ्री डॉट के ऊपर टैप करोगे, यहाँ से रेशियो सिलेक्ट कर सकते हो, मतलब कौन से रेशियो में आप पिक्चर खींचना चाहते हो। साथ ही में टाइमर भी दिया गया है, HDR auto on off यहाँ से ही कर सकते हो। सेटिंग के अंदर आओगे, यहाँ पे वाटर मार्क का ऑप्शन दिखाई देगा, आप लोग वाटर मार्क को इनेबल कर देना दोस्तों। इस तरीके का कुछ नाम लिखा हुआ आ जाएगा। आप चाहो तो लोकेशन भी ऐड कर सकते हो वाटर मार्क के अंदर, इवन डेट एंड टाइम को भी सिलेक्ट कर सकते हो। आप चाहो तो कुछ भी लिख भी सकते हो दोस्तों आपके हिसाब से। यहाँ पे कस्टमाइज टेक्स्ट के ऊपर टैप करके कुछ भी लिख दीजिए, वही जो टेक्स्ट आपने लिखे हो पिक्चर के अंदर आ जाएगा। सेटिंग के अंदर ना हाई एफिशिएंसी वीडियो मोड का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको इनेबल करके जरूर रखना। जब आप लोग वीडियो वगैरह शूट करोगे तब दोस्तों एक बेटर क्वालिटी का वीडियो आएगा। क्विक लॉन्च कैमरा का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, इसको इनेबल कर देना दोस्तों। अब इसको इनेबल करने के बाद अगर मैं लॉक स्क्रीन में वॉल्यूम डाउन बटन को डबल बार प्रेस करूंगा, ऑटोमेटिकली दोस्तों यहाँ पे देखिए कैमरा ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आप लोग लॉन्च कैमरा को भी एक्सेस कर पाओगे। प्रोटेक्ट मोड के अंदर आओगे दोस्तों, यहाँ पे जो बैकग्राउंड ब्लर है उसको ज्यादा या कम कर सकते हो। मोर के अंदर आओगे, यहाँ पे नाइट मोड का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे पैनोरमा का ऑप्शन है, ड्यूअल व्यू वीडियो का ऑप्शन है, यहाँ पे स्टिकर वगैरह का ऑप्शन भी यहाँ पे देखने को मिलता है। इवन दोस्तों आप मोर के अंदर एडिट के ऊपर टैप करके जो सीरियल बाय सीरियल है वहां पे प्रोटेक्ट वगैरह ऐड कर देना दोस्तों। यहाँ पे प्रोटेक्ट ना होके मोर के अंदर प्रोटेक्ट आ जाएगा। वीडियो के अंदर आओगे, देखिए आप लोग फुल एच डी सिक्सटी एफपीएस करके ही वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे रियर कैमरा से। अगर आप सेल्फी कैमरा का बात करोगे तो यहाँ पे सिर्फ फुल एच डी थर्टी एफपीएस का ही ऑप्शन है। इवन सेल्फी कैमरा के अंदर जो बैकग्राउंड ब्लर होता है ना, उसको भी दोस्तों आप लोग चेंज कर पाओगे बहुत आसानी से, लेकिन वीडियो के अंदर जो बैकग्राउंड ब्लर है उसको कंट्रोल नहीं कर पाओगे। आप चाहो तो कोई भी पिक्चर को हाइड भी कर सकते हो। तो सबसे पहले गैलरी के अंदर आप लोगों को आ जाना है दोस्तों। यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर टैप करके सेट एज प्राइवेट के ऊपर टैप करोगे, पिक्चर हाइड हो जाएगा। अब हाइड पिक्चर चेक करने के लिए सेटिंग के अंदर यहाँ पे सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा। सबसे नीचे यहाँ पे प्राइवेट सेव का ऑप्शन है, पासवर्ड डालिए, जो पिक्चर आपने हाइड किए हो वो पिक्चर यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ से सेट एज पब्लिक करोगे तो जो पिक्चर है वो अनहाइड भी हो जाएगा। पिक्चर के अंदर कुछ भी एडिट कर पाओगे, एडिट के ऊपर टैप करके एडजस्ट कर पाओगे कलर को, यहाँ पे फिल्टर लगा सकते हो, मेकअप करवा सकते हो। वाटर मार्क का तरह तरीके का ऑप्शन है। देखिए ये जनरल वाटर मार्क मैं आप लोगों को पहले ही दिखा दिया था, लेकिन अगर आप लोग फ्रेम वाटर मार्क चाहते हो तो इस तरीके का कुछ फ्रेम को भी आप लोग क्रिएट कर सकते हो। तो ये था दोस्तों Oppo A3 Pro 5G का टॉप 20 plus camera features. अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।